Hello everyone, आज हमारे पास है बिपल गोस्वामी, जो हमारे स्टुडेंट है, स्कूल अब बैंकिंग एंड एससी सिल भुकरी ब्रांच, यह हमारे स्टुडेंट रहे चुगे लास्ट एर का और उनके लिए बहुत ही एक अच्छा उन्होंने, वी गट अच्छा एक न्यूस मिला सक् है, सो यह बहुत ही अच्छा बात है, क्योंकि देखो, जो भी मेहनत करता है, उसको जॉब मिलना चाहिए, यह बहुत ही इंपोर्टन था, ठीक है, उन्होंने बहुत हाड वर किया है, इस जॉब के लिए, तो इश्वर ने उनको यह गिफ्ट दिया है, कि एक जॉब मिला है बहुत ही अच्छा जॉब मिला उसको, ठीक है, सो हम जानना चाहते है, विपुल हमारे सामने बैठा है, सॉ हम जानना चाहते कि उनको कैसे मिला और कैसे फिल कर रहे है, सबसे पहले वह आपने स्ट्रगल डेस के बारे में बताएंगे, किस तरह से स्ट्रगल किया है, कौन सा पासओ आरो ड्वेसर दिसेम्बर द मैं स्कूल बेंकिंग आही इसलो बेंकिंग और कुछिंग रिव लुए आरो तर पीसर परा मतामने सोय हत्मा यत कुछिंग रिलु तर पीसर परामी प्राइ सरी बाज जन लुरा एके लिए को रिलु भासकर भवजित अजय मोय अमीट दे जागात होई गोल बाके की जन आसे ताथा भी मुए मोर सक्सेस तोरी तो आजी कबल हो लाई शू शो अमीजेतिया कोछिंग आरो बेंकिंग और सो ड्वेसर परामार बेंकिंग और एक्जाम बिला कामी स्टार्ट कोई लू बने दिया किन्टो आनफरसुनेटली ड्वेसर मोर आता ही बिलाग प्लिम्स फेल मुए सो तार पिशात नतुन कोई सिंता दरना आरंब बो कुरिले जे ओहाव सर्पाथा ड्वेसर बाइसर मुए के नाखे बेंकिंग और एक्जाम बिलाग स्टार्ट कुरीम सो अही बिलाको आरम मुनी परा मुए बाल बेलेक कोई प्लिम्स फेल मुए अचार एकजर सबस्ता भाइसर शाया इसमाट आर प्लिम्स फम्सर करे आर प्लिम्स फेल मुए थाल्स फॉर्ड़ एक्जे एक करई अब इसान वह वी ईंप्रेशिए व इंटा मने जैनी निव जो कर दो आखे बेल दिया घग जीतो प्लिए प्लिम्स अब बर्बव एक्स्टरापोरी जाते साइट इसेट बए साइट बाईच दो होडिएखागरू परिपरायशन थे मार्श्म पर आशाम ओंडरे घ्रेटरी परिपारेशन आन्बव एli प्राइ बिना मोर मैच दिज निग बाइग इंग्लीज इभलाग मोर ठीक है अजील तरफी देखिनी जीके परशन होई स्टेट असामारू इंडियान जीके हेखीनी करने अलाप तीनी सारी मामन बहुत भालके पोईलो सो हेखीनी पोरी रितिन को लिभाय कोरीलो तार बिशाथ स्कील तेस्ट होल स्कील तेस्ट किनी दी डिसेम्बर थेगोईशी ले 2022 भाइशर शो जो हाकाली और तार तीनी मेह तरीके फाइनेल इजार दीले तार ते फाइनेल लिए मोई ग्रेथ्रीट अटा साकोरी पाबला हिक्खामाई थू आर यार बबे प्रतमाले मोई मोर मादर तक थांजाबाद दीमें तार पिसटे, तार पिसटे धल्बाद र पत्र हिक्षागरो होकल और एक कमपिरेटिब जार्नी तूर, पोरी आदा आम के सी आगबाद श्रीधर सार गार्शार आशे तो ए सक्सेस तूरो आता अंखा इचापे मुई आगबर सारारो सीधर सारार अशरात हडाई रिनी होई ठेकिम आरो यार बाबे मने मुई भाखारे भुजाबनोर आता आनन्द भाईचु आजी हे गरने सारार अशरात आहीलो एक बार साराक बार मने साराक बार आखिर बार लोब जाते होई शोते यातकरो भालाग जाम क्रेक कोरू आरो सारातर साराकोलोर दिरहायो गमाना कोरीचु आरो स्कूल अब बेंकिंग अरो उत्तर अब आतार कमाना कोरीलो आरो होकोलोर जाते यात पोरा होकोलो पुरिक्खा डिभाहिक तरफ दिरे जदे परबट्टियों में जदे साकोरी होई आरो एंस्टियू तो लोगे हुनाम को रिया याने तरव बे लिए अधर को नर पुरा अखा गोई लू आरो स्कूल अब बहुत अच्छा लगा सुनके सबसे बड़ा हम लोग लिए न्यूस है और बहुत अच्छा ब अधर के लिए एतसे कहने को तो जस्पास है लेकिन फैमिली मेंबर्स को माता पिता है उनके फ्रेंड्स है उनके रियूस के जो रेलेटीव है हम लोग भी इसमें बहुत हम लोग को फाइदा होता है जैसे एक बर once you get passed तो उसका माता पिता ूद जी को क्या वोऺित कि सबसे इंपोर्टन बात लाइफ में यह होता है कि never to surrender when you go to when you go to fight with anybody like exam के लिए कोई भी exam के लिए जब आप exam के लिए जब आप exam देते हैं तो कहीं ने कहीं आप फाइट कर रहे होते हैं ठीक है you are a soldier तो soldier को कभी surrender नहीं करना चाहिए ups and downs preparation के दोरान उस रास्ते पे उस journey पे आते रहेंगे कभी आप होगा तो कभी down होगा समय हमेशा सेम नहीं रहता है सब के लिए सेम नहीं रहता है कभी कभी ऐसा लगेगा frustration यार मैं क्या कर रहा हूं दो साल हो गया नहीं हुआ बहुत frustration हो रहा 20% का gap था तो वो 20% के लिए जो आपने छोड़ दिया है वो 20% का जो job है वो कोई और लेके चला जाएगा अगर आप छोड़ देते तो ठीक है वो उसका सही माइने में मतलब आप हगदार थे तो उसको job आपको मिलना चाहिए था लेकिन बिपुल ने कभी हार नहीं माना बि कि बहुत सारे स्टूटन को मोटिवेट किया है स्टूटन जो एक्जाम के तयारी करने के हमारे इंस्टिटूट में आएं जब भी कोभी मतलब डिमोटिवेशन हो तो कभी यह सोचना चाहिए कि अगर मेरा पास क्या कमी रहे गया उच चीस के बारे में सोचो उसके बार में एनलाइज करो कि मेरे को क्या कमी रहे गया यह मत सोचा कि क्यो नहीं हो रहा है यह सोचना कि कैसे नहीं हो रहा है मैं और क्या कर सकता हूज हो जाएगा कौन सा सब्जेक में लैप सा रहा है उसको देखो और कैसे करके मार्स बढ़ा सकता है उसको देखो मोक टेस्ट जादा तो टीचर्स का बात मानना चाहिए, सुनना चाहिए, ठीक है, तो ये चीज है कि कौन सा चीज पढ़ना है, आपको कौन सा चीज नहीं पढ़ना है, ये डिसिजन बहुत इंपोर्टन है, इसको कैसे पता चलेगा, प्रिविएस लेस पेपर को सॉल्फ करो और मोक्टे जादे करो, जो समझो कि किस तरह से मार्क्स नहीं आए, क्या करने से ज्यादा मार्क्स आएगा इसको पर अनलाइज करो, रिदन ते तू छोड़ देने से अच्छा रहेगा, ठीक है, ये क्यो नहीं हो रहा है, ज्यादा फरस्टेशन ये पार्ट अफ लाइफ, ये आएगा हर किसी इसके लाइफ में आता है, कोई अगर टॉप किया अगा ना उसकी लाइफ में ये फरस्टेशन आएगा, ठीक है, तो ये चीज़ है, तो ओल्द पिस बेपूल बहुत अच्छा लागा, थैंक्यू नहीं मच्छ यार, चला ठीक है